अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bade ke keema ke shami kabab ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल तरीके से। इसी के साथ ही हम ग्रीन चटनी की recipe भी शेयर करेंगे जो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो recipe पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। kabab बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम कीमा लिया है। कीमे को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब यहाँ पर हमने इसका मसाला तैयार करना है। तो देखिए मसाला तैयार करने के लिए मिक्सी जार ले लेना है। यहाँ पर हमें ऐड कर देना है एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक फूल जावित्री का, आधा टीस्पून काली मिर्च, वन फोर्थ जायफल एक छोटा सा टुकड़ा ले लें और छः लौंग ले लेना है, एक बड़ी इलायची और आधा टीस्पून शाही ज़ीरा और पाँच हरी इलायची। अगर शाही ज़ीरा नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, इसकी जगह सफ़ेद ज़ीरा ले लीजिएगा। और एक तेज पत्ता ऐड कर दिया है। अब एक टीस्पून यहाँ पर नारियल पाउडर ले लेना है, यानी गरी का बुरादा, इसको फाइन पीस लेना है। तो देखिए हमने इसको बारीक सा पीस लिया है। अब यहाँ पर हमने पाँच से छः काजू ले लिए हैं, ये ऐड कर देना है। इसको डालकर भी हमने इसको ग्राइंड कर लेना है, क्योंकि हम पहले डालते हैं तो ये ऑयली हो जाता और मसाला बारीक नहीं पीसता। तो देखिए हमने इसको भी डालकर ग्राइंड कर लिया है, ये मसाला तैयार है। अब यहाँ पर हमें ले लेना है एक प्रेशर कुकर और इसमें ऐड कर देना है हमें कीमा। और अब इसमें ऐड कर देनी है हमें 100 ग्राम चने की दाल। दाल को हमने एक घंटे के लिए भिगो दिया था तो ये फूल गई है। अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब एक टेबल स्पून यहाँ पर हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है और जो हमने मसाला बनाया था ना वो ऐड कर देंगे, सारा मसाला इसमें ऐड कर देना है। और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और वन एंड हाफ टी स्पून या डेढ़ टी स्पून यहाँ पर नमक ऐड कर देना है, डेढ़ छोटा चम्मच। एक बड़े साइज़ का प्याज ले लिया था हमने जिसको रफली चॉप कर लिया है, तो ये ऐड कर देना है। एक कप पानी, ये टू फोर्टी एम एल का कप है तो यहाँ पर मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप गिलास से मेजरिंग कर रहे हैं तो एक गिलास से थोड़ा सा कप कम पानी ऐड कीजिएगा। अब यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसको लिड से कवर कर देना है। एक विसिल हमने हाई फ्लेम पर लेना है, उसके बाद लो फ्लेम पर इसको 10 मिनट पकाइएगा। उसके बाद इसको खोल कर देखिएगा, अगर इसमें पानी रह जाए तो ड्राई कर लीजिएगा हाई फ्लेम कर कर। दाल 10 मिनट में ऑलमोस्ट गल जाएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक विसिल हाई फ्लेम पर लिया था और 10 मिनट लो फ्लेम पर पकाया था। उसके बाद खोल कर देखा तो इसमें थोड़ा सा पानी था जिसको हमने हाई फ्लेम पर इस तरह से ड्राई कर लिया और कीमा अच्छे से पक चुका है। अब इसको ठंडा कर लीजिए। और यहाँ पर मैं ट्रेडिशनली बना रही हूँ, मतलब ऑथेंटिक तरीके से, तो यहाँ पर मैं सिलबट्टे का यूज़ कर रही हूँ। इसको सिलबट्टे पे पीसेंगे। अगर आप मिक्सी जार में पीसना चाहते हैं तो उसमें भी पीस सकते हैं, चॉपर है तो चॉपर में पीस सकते हैं, बट ठंडा कर कर पीसिएगा। अगर आप गर्म पीसेंगे तो ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाएगा, मतलब पतला हो जाएगा। अब देखिए हमने कीमे को यहाँ पर पीस लिया है, बाकी सारा कीमा हम इसी तरह पीस कर तैयार कर लेंगे।
तो देखिए हमने कीमे को यहाँ पर पीस कर रेडी कर लिया है, इसको साइड कर देंगे और जो सिलबट्टा है उसको हम एक बार फिर से वॉश कर लेंगे क्योंकि हमें इस पर चटनी बनानी है। और जो सिलबट्टे पर बनाया जाता है वो तो टेस्टी खाना बनता ही है, आपको पता ही है। जो पहले ज़माने में मतलब अभी भी सिलबट्टे पे बनाया जाता है, बट अब मिक्सी जार आ गए, मशीन आ गई तो उस पर बनाया जाता है। अब यहाँ पर हमने चटनी पीस लेनी है, तो इसके लिए देखिए हमने एक टमाटर लिया है, ये पीस लेंगे। बड़े साइज़ का यहाँ पर मैंने टमाटर लिया है, तो इसको हमने बारीक पीस लेना है। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल kabab ki recipe चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने दो हरी मिर्च ले ली हैं, इसको भी हमने ऐड कर देना है। छः लहसुन की कलियाँ, इसको हमने पीस लेना है। और यहाँ पर आधा टीस्पून या फिर जितना भी आप नमक खाना पसंद करते हो उतना इसमें नमक ऐड कर लें। अब इसको पीस लेना है। इसी के साथ ही यहाँ पर मैं एक मुट्ठी भरकर हरे धनिया ऐड कर दूंगी और इसको भी हमने पीस लेना है। और अब इसमें ऐड करना है हमें एक आधा लेमन जूस ले लें और ये नींबू ऐड कर दिया है, अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। चटनी हमारी एकदम बारीक बारीक सी पिस चुकी है देखिए, तो इसको एक बोल में निकाल लेंगे। हमने इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है और ये बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर रेडी हुई है। इसको आप चावल के साथ भी यानी पुलाव के साथ भी खा सकते हैं, मटर पुलाव के साथ बहुत टेस्टी लगती है, या फिर पराठे के साथ। तो यहाँ पर मैंने कबाबों के साथ इसको बनाया है। अब यहाँ पर हमने देखिए ग्रीन मसाला तैयार किया, जिसके लिए पाँच छः हरी मिर्च ली हैं, जिसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। एक इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कट किया हुआ, एक मुट्ठी हरी धनिया बारीक कट की हुई, दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो ये सभी चीज़ें चली जाएंगी कीमे में। इसी के साथ ही यहाँ पर मैं एक एग ऐड करूँगी, ये ऑप्शनल है, आप चाहें बिल्कुल इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लेना है। अगर आपको बिरयानी की recipe चाहिए कबाबों के साथ सर्व करने के लिए, बहुत टेस्टी बनती है, तो वो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। दिल्ली वाली बिरयानी या फिर यूपी वाली बिरयानी। अब यहाँ पर हम kabab तैयार कर लेंगे। तो देखिए जितने बड़े या फिर जितने छोटे आप, आप, आप kabab चाहें उतने बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक kabab तैयार कर लिया है। इसी तरह सभी shami kabab बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सभी shami kabab बनकर तैयार हो चुके हैं। तो अब इनको करना है मैं फ्राई। तो यहाँ पर मैं दो से तीन टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दूंगी। तवे पर तवा गर्म हो चुका है और इसमें लगा देना है हमें kabab. आप जैसे सेकना चाहें, कम ज़्यादा मतलब, या फिर आप इसको फ्रिज भी करना चाहें तो इसको पहले फ्रिज में रख दीजिए, एक प्लेट में रख कर, ताकि ये थोड़े से ड्राई हो जाएं। फ्रीजर में रख दीजिए, उसके बाद जिप लॉक पाउच में डालकर रख दीजिए। जब भी आपका मन करे आप इसको फ्राई कीजिए और सर्व कीजिए, इंजॉय कीजिए। अब यहाँ पर देखिए एक साइड से हमने इसको सेक लेना है, तो अच्छा सा कलर आ गया है। दो से तीन मिनट में एक साइड से हाई फ्लेम पर सेक रहे हैं और इसका साइड चेंज कर देंगे, दूसरी साइड भी हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लीजिएगा जितना भी आप खाना पसंद करते हो। और अच्छे से दोनों साइड से देखिए कलर आ चुका है, एकदम गोल्डन ब्राउन सा, बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। तो ये हमारे kabab बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब इनको सर्व करते हैं।
तो यहाँ पर मैं सर्व कर लूँगी। तो इसको थोड़े से लच्छा प्याज के साथ और ग्रीन चटनी के साथ और यहाँ पर रेड चटनी यानी लाल मिर्च की चटनी के साथ, जिसकी recipe मैं आपको कीमे की कचौरी के साथ दे चुकी हूँ, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अंदर से सॉफ्ट, बाहर से एकदम क्रिस्पी ये kabab बनकर तैयार हुए हैं और इस चटनी के साथ तो इसका कहना ही क्या, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये recipe आपको पसंद आई होगी। Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई recipe के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।